येदॉरपपा जिनों ने इस्तीफा दे दिया है धाई दिन के मुखे मंत्री करणाटक के येदॉरपपा ने इस्तीफा दिया फ्लोर टेस्ट हुआ ही नहीं और अब यदुरप्पा निकल गए है विधान सभा से राजभवन की ओर जहां वो राजपाल को जाकर अपना स्तीफा सोपेंगे फिलाल ये तस्वीरे आपके सामने हैं देखिए कुमार स्वामी को देख रहा है आप इन तस्वीरों में और साथ में और कौन को नजर आ रहा है सुभाज जी कुमार स्वामी जी है रोशन बेग है और मतलब कॉंग्रेस और जेडियस की नेता दोनों एक साथ है जी बताइए किस तरीके से विक्ट्री का निशान बनाते हुए हस्ते मुस्कुराते के चेरे कुमार स्वामी बहुत हस्ते हुए नजर आ रहा है डिके शू कुमार के साथ और जो सरकार बनने वाले हैं करनाटक में आगे उसी नेता वहाँ पे बहुत खुश नजर आ रहा है जी एक बार फिर से इन तस्पीरों को जरा गौर से देखे किस तरीके से कॉंग्रेस के नेता के साथ कुमार स्वामी जो है वो हाथ मिलाते हुए विक्ट्री का निशान बनाते हुए देखे राजनीती है यह जो ऐसा है हम पहले से एचडी कुमार स्वामी और जो डीके सुकुमार है वो पहले से वहीरी माना जाता थे आज वो दोनों साथ आ गए हाथ मिल गए राजनीती में कुछ भी हो सकता है यह साफ साफ नजार आ रहा है हमको कांग्रेस और जेडियस उसकी सरकार 2004 में पहले थे और फिर अब बनने वाले है बिल्कुर हम सीधे रुख करते कंशिन गुप्ता जी हमारे साथ मौझूदे कंशिन जी नंबर तीन जो पार्टी साबित होती है चुनाव नतीजों के अंदर उसके मुख्यमंत्री बनने जा रहे करना थे यही एक हमारे डिमॉक्रसी की फेटल फ्लॉव है कि जो यह चुनाव में तीन कंटेस्टेंट थे पहले नंबर में जो भरकर आया वो सरकार नहीं बना पाई दूसरे नंबर में जो पार्टी आई तो वो पार्टी पावर में थी और लोगों ने उसको रिजेक्ट किया और तीसरे नंबर में जो पार्टी आई है वो उसको सबसे ज़्यादा नकारा गया इसके बावजूद दूसरी और तीसरी स्थान के जो दल है वो मिलकर अब सरकार बनाने वाले है ये माफ कीजिएगा ये कोई डिमॉक्रिसी की धारा नहीं है ये परवर्जन है करना तक में बीजेपी की सरकार गई विकास आपको मेरी आवाज मिल रही है जी बीजेपी की करनाटक में सरकार गई ये दुरप्पा का इस्तीफा बड़ा जटका बीजेपी के लिए ये आदे कि बहुत बड़ा जटका है और जैसा कि पिछले दो दिनों से लग रहा था जैसे सुप्रिम कोर्ट ने ये कहा था कि शाम चार वजे आज आप वहुमत साबित करें उसके बाद से संधेश संकेत मिलने लगे थी कि बीजेपी के पास इस पस्त बहुमत नहीं है लेकिन आखरी बक्त पर दो कॉंग्रेस के जो विधायत थे आनंद सिंग और साब गोड़ा वह वापस कॉंग्रेस खेमे में लौट गए और जैसा कि तस्वीरों में आपने देखा होगा विजान सभा में जब वे पहुँचे थे तो डीके शिपकुमार जो कॉंग्रेस में वे यहां मंत्री रहें उन्होंने रिसीव किया और सिधे सदन के जहां कॉंग्रेस की बेंचेस थी वहां ले जाके उनको बिठाया उसके बाद यह सपस्ट हो गया था कि अब बियस एदुरप्पा की सरकार वहुमत साबित नहीं कर पाएगी और ठीक वैसा ही हुआ एमोशन चुकि है विधान सबाद से सीरे गवर्नर हाउस कहे है राजिपाल को जाके वजुवाई बाला को जाके वो अपने अस्टी पार हेंगे जी बहुत-बहुत शुक्रिया आपका इस्तबान जानकारी के लिए विकास भदोरी और देखिए दो तस्पीर हम आपको देखा रहे ह 1996 में अटल सरकार कुछ इसी अंदाज में गई थी और आज ये दुरप्पा सरकार गई है रशीद किद्वई साहब जो पिता ने किया था 22 साल पहले अब वहीं राज्ये के अंदर बेटा दोराने जा रहा है देखिए और यहां पर एक बड़ा एक बहुत बड़ा जो प्रेशिंचिन उठाता है राश्पती और गवर्नर की भूमिका को कि गवर्नर ने एक पार्टी जिसके पास प्रियाद बहुमत नहीं था उसको ओद दिला करके मुख्यमंतरी और प्रधान मंतरी बनाया मुझे ल करी करी भी होती है